हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है सभी का फिर से अपने ऑनलाइन चैनल Ambition Academy पर। आज अपनी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो Non Verbal Reasoning हमारी चल रही है उसका जो टॉपिक Series है उसकी नेक्स्ट टाइप पर। लास्ट वीडियो में हमने Series पे डिस्कस किया था। Series के Series का मतलब है श्रृंखला, एक सीक्वेंस में बैठाना। देखो क्वेश्चन तो सारे सेम ही है, थोड़ा बहुत जो इधर उधर है, इसलिए मैंने अलग अलग टाइप में इनको बताने की वीडियो कोशिश की है, वीडियो भी बनाई है इसी पेज पर, ठीक है। पहली जो Series थी उसमें क्या था कि इससे आगे नेक्स्ट क्या होगा, इसमें बीच में ये गैप दे दिया जाता है कि बताइए इस वाली पोजीशन पर क्या आएगा, ठीक है। ये हमारे प्रॉब्लम्स होती हैं और ये आंसर वाले होती हैं फिगर, क्लियर। जो ये सी टाइप है जहाँ ये क्वेश्चन मार्क है, इनमें से वहाँ एक आना है और वही हमें बताना है और वो देखना है कैसे। तो क्या करते हैं, पहले ये दो चेक करते हैं और साथ के साथ इसे भी देखते हैं, ठीक है। सीक्वेंस हम पता करते हैं क्या होता है। देखो ये कह रहा है जैसे यहाँ ये वन है, ये थ्री है, तो वन थ्री और हमारे पास ये है, इसको चेक करते हैं तो one two three four five six seven, ठीक है। तो आपको समझ लेना चाहिए वन थ्री और सेवन हमारे ऑड नंबर चलते आ रहे हैं, तो डेफिनेटली बीच में जो हमारी ये हाइट्स होंगी वो कितनी होंगी, पाँच वाला होगा। पहली बात तो इसे काट देते हैं क्योंकि ऐसा है नहीं, सीधी सीधी हाइट्स अलग दिखाई गई हैं। दूसरा ये भी चेक करते हैं, ये सीक्वेंस बिल्कुल इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं है, तो ये वाला कहाँ से आ जाएगा, ठीक है। एक और बात कि सभी के सभी बढ़ते क्रम में है, बढ़ते क्रम इन द सेंस जैसे ये वाली है, ये एक दो बीच में गैप दे दिया तो ये वाली भी कहाँ से आ जाएगी। मैं हर बार हर बार वीडियो में जान डाल रहा हूँ एक टॉपिक एक पॉइंट पर कि जो हमारी इमेजेस होती हैं हमें ना एलिमिनेट करो उनको जो नहीं बन सकती, जिस पे आप कॉन्फिडेंस के साथ कह सकते ये नहीं हो सकती, उसे एलिमिनेट करो। देखो अब क्या ये दो ऑप्शन रह जाएंगे, दो और तीन वाले। हमने देखना है कि तीन वाला में पाँच आना चाहिए हमारे इस पे सी पर, पाँच वाला one two three four five बन गया, ये हो जाएगा one two three four five six, ये नहीं रहेगा क्योंकि ये क्या कह रहा है एक तीन, तो सात से पहले पाँच, हमें ये चीज़ ही चेक करनी है, इसीलिए इसको भी देखना बहुत ज़रूरी है, ना कि एक तीन पाँच से ही काम चला लें हम, ठीक है। आए समझ? तो इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, दो। नेक्स्ट एक और देखिए, ये क्या कह रहा है, इसमें भी वही सेम ही चीज़ सी वाली चीज़ हमें चेक करनी है। आसान है लेकिन समझना पड़ेगा क्या रहता है। क्वेश्चन सभी एक ही तरीका के होते हैं। ये कह रहा है जैसे स्क्वायर है, स्क्वायर के अंदर सर्कल है, आया समझ? तो वो जो छोटे वाला सर्कल है नेक्स्ट में क्या उसका बड़ा रूप है, वो आउटर सरफेस है, बाहरी बॉडी है उसकी, ठीक है। और स्क्वायर कहाँ गायब हो जाता है, उसके अंदर दे दिए हमने क्या, एक पेंटागन।
ठीक है। अगर ये हम ऐसे चेक करते कि अंदर वाले बाहर वाले से एक प्लस होता जा रहा है यहाँ पेंटागन, तो आगे चल के जो ये ट्रायंगल और स्क्वायर हमें नज़र आ रहे हैं इसमें हेक्सागन या ऑक्टा या सेवन जो कोई भी होते साइड्स वाला कुछ ना कुछ होता, तो ऐसा कुछ है नहीं। लेकिन एक चीज़ ज़रूर आपको नज़र आ रही है कि जो बाहर वाले के अंदर वाला है वो बाहर की आउटर सरफेस हो जाएगी, ठीक है। अब इसमें अंदर वाला क्या है, पेंटागन, आप देख रहे हो ना, तो ये पेंटागन अब की बार क्या हो जाएगी, इसकी आउटर सरफेस, और जो हमारा ऊपर वाला वो गायब हो जाएगा। यहाँ स्क्वायर गायब था तो यहाँ से सर्कल गायब हो जाएगा। अब इसके अंदर क्या आएगा, ये सोचने वाली बात है। देखो अब दिमाग लगाओ कि इसके अंदर क्या आएगा, इसके अंदर क्या आएगा वो हमें ये बताएगा। इसके अंदर जो आया वो यहाँ हमने दिमाग लगाया, इसके अंदर तो हमने अपनी तरफ से दिमाग लगाया कि जो बात छोटी, देखो ध्यान से देखना कि जो ये सर्कल है वो बाहर का आउटर सरफेस हो गया, इसके अंदर पेंटागन गिवन है तो इसका आउटर सरफेस हो जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर जो अब ये इसके अंदर क्या आएगा, जो इसका आउटर सरफेस हो जाएगा, बस ये दिमाग लगाना है। इसके अंदर वो आएगा, वो अगले का आउटर सरफेस हो जाएगा। तो क्या नज़र आया आपको, ट्रायंगल। ना ये बनेगा, ना ये बनेगा, ना ये बनेगा, ना ये बनेगा, ठीक है। वैसे क्वेश्चन यही फिनिश हो गया था कि इसके अंदर अगर पेंटागन है जो इसके बाहर आउटर सरफेस बनेगा, पेंटागन आउटर एक में, और वही आपका आंसर है। क्लियर। एक और देख लीजिए, ये कह रहा है ये एरो है, एरो को ना नीचे शिफ्ट किया अगली पोजीशन में, उसके ऊपर क्या आ गया हमारा क्रॉस मार्क, ठीक है। अब देख रहे हो ना, ये क्या ऐसे ऐसे नीचे बढ़े, एक दो तीन बढ़ेंगे, नेक्स्ट में चार आगे चले जाएगा, कुछ ना कुछ इनको धकेलते आ रहे हैं, ठीक है। एरो भी है, क्रॉस मार्क भी है, तो उससे ऊपर सर्कल आया है, ठीक। स्क्वायर हमारी चौथी पोजीशन पे जाके आया होगा, डेफिनेटली इससे पहले सर्कल आया होगा, स्क्वायर तो चौथी पोजीशन पे, पहले में क्रॉस, ठीक है, फर्स्ट में क्रॉस, दूसरे पे सर्कल, तीसरे पे ये। चेक करते हैं इसमें सर्कल आया होगा, नहीं है, इसमें आ गया, लेकिन इसमें क्या है, क्रॉस नीचे है और एरो हमारी ऊपर है, तो ये भी नहीं बन पाएगा, ये तो चेंज ही हो गया पूरी की पूरी। ये हो सकता है, लेकिन एक बात बताइए, ये चीज़ उधर तब डाइवर्ट होगी जब इधर की लाइन हमारी कंप्लीट हो जाएगी, इसलिए ये भी नहीं बन पाएगा। तो आपका ऑप्शन कौन सा है, पाँच। अब चेक करो, पाँच को यहाँ रख कर देखो, ये वाला देखो, ये यहाँ आ गया, ये यहाँ आ गया, तो ऊपर से सर्कल आया, ये चीज़ ऐसे डाइवर्ट होगी तो ऊपर से स्क्वायर आया, इसलिए वो आपका आंसर है, ठीक है। आया समझ? इस तरीका की टाइप में ये जो मैंने दो या तीन क्वेश्चन ही लिए हैं, आपको समझ में आ गए। एक और टाइप है, उसी को इसी वीडियो में अभी आपके साथ डिस्कस करते हैं। देखो नेक्स्ट टाइप ये, देखिए नेक्स्ट टाइप कुछ इस तरीका की होती है, उसमें क्या रहता है, ये जो बीच में पांच ऑप्शंस होते हैं इनमें से हमें ये क्या रहता है, डिटेक्टिंग द रॉन्ग वन, मतलब इन पांचों में से कोई एक गलत है। ये क्या रहता है, ये आपकी ये स्टार्टिंग फिगर है और वो लास्ट फिगर है जिसपे हमने नंबर नहीं डाल रखे। वो ये कह रहा है जैसे मान लो ये कोई लीफ है जो भी है कि वो इसकी स्टार्टिंग ऐसे और यहाँ एंड इस पोजीशन पे आके होना है, हमें बताना क्या रहता क्या है इसके अंदर, करना क्या है। अब ये देख रहे हो ना इसको, ये क्या कर रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन, इस तरफ क्लॉकवाइज डायरेक्शन 45 डिग्री ये रोटेट कर रहा है, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद ये देखो कोई पोजीशन ये है बिल्कुल स्ट्रेट नॉर्थ वाइज, तो 45 डिग्री पहली बार ये, फिर 45 पे यहाँ आ जाएगा, अगले 45 पे ये होना चाहिए, नेक्स्ट 45 पे बिल्कुल डाउनवर्ड, फिर ये आ जाएगी आपकी पोजीशन यहाँ से, तो ये चलेगा इसमें 45 45 डिग्री, ये बिल्कुल ठीक है। पहली पोजीशन ये है, दूसरी 45 पे ये है, तीसरी ये है। आप देख रहे हो ना, चौथी पोजीशन हमारी आनी ये चाहिए थी लेकिन है नहीं, तो आपको ये ही देखना है इस तरीका की Series में, और ये हो जाएगा इसका आंसर। जो रॉन्ग हमें जो डिटेक्ट करना है, जो चेक करना है कि रॉन्ग कौन सा इनमें से, वो ये है, क्योंकि अगली बार ये आना था, नेक्स्ट स्टेप हमारी ये डाउनवर्ड और फिर यहाँ से ये और लास्ट वाली ये, उसके बाद बिल्कुल सारे सेम है। ये इस तरीका की Series, आई होप कि इसी क्वेश्चन में आपको पता चल गया होगा कि हमने करना क्या है इस टाइप के क्वेश्चन पे। क्लियर? मैं फिर से बता रहा हूँ, ये जो लीफ है लास्ट में इस पोजीशन पे मिलना है, और आगे बताया भी जा रहा है, पहले दो तीन में बताया भी जा रहा है कि ये क्या 45 डिग्री, फिर 45 डिग्री, फिर 45 डिग्री, ये यहाँ ये वाली पोजीशन होती जो कि नहीं है, ठीक है, इसलिए ये रॉन्ग है। फिर 45, 45 और लास्ट वाली ये हो जाएगी। क्लियर? नेक्स्ट देखते हैं इसमें क्या कह रहा है। ऐसे अगर दो फिगर हों तो दोनों को अलग अलग देखते हैं क्या कह रहा है। हम पहले ना इनर वाला चेक कर लेते हैं। ये इनर वाला देख रहे हो ना आप, ये वाली कोई जो टाइप है, ये जो बना पड़ा है जो भी पता नहीं क्या पिन सा, ये इसमें है, दूसरी वाली इधर है, मतलब इसकी position anti clockwise direction, inner वाले की एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, और वो भी कितने 45 डिग्री। यहाँ 45 डिग्री, ये एक स्टेप में 45, तो नेक्स्ट में कितना गया 90 डिग्री पहुँच गए, क्योंकि अगला हम चेक कर रहे हैं फिर से 45 डिग्री, उससे नेक्स्ट क्या 90 डिग्री, फिर 45 डिग्री, उससे नेक्स्ट क्या 90 डिग्री। तो इनर वाले अपनी जगह पे बिल्कुल सारे के ठीक है। अब देखते हैं इसकी आउटर बॉडी को। आउटर बॉडी हमारी इस तरीका के, अगर आप इसको 180 डिग्री कहें या मिरर इमेज कहें, ये बिल्कुल इस तरीका से है। क्लियर? सब समझ ना। इसकी पहली पोजीशन में ये क्या है हमारी बिल्कुल ही 180 डिग्री पर रोटेट है, या कहें कि इसकी मिरर इमेज है। नेक्स्ट में जो इस तरीका से ये anti clockwise direction, anti clockwise direction पूरा 90 डिग्री रोटेट है। ये वाला सर्कल यहाँ था, अब घूम करके यहाँ आ गया। आए समझ? अगली पोजीशन अगली पोजीशन इसकी क्या होनी थी, 180 डिग्री होनी है। अगली पोजीशन इसकी 180 डिग्री होनी थी। 180 डिग्री इन द सेंस या मिरर इमेज कहें, जो ये वाली चीज़ है ये पलट के आपको यहाँ नज़र आनी चाहिए, नहीं आई ना, ठीक है, इसकी नहीं आई, बिल्कुल भी नहीं आई है। तो ये क्या, अभी इसको देखना है। अगर हम इसको एज इट इज 180 degree, sorry 90 degree anti clockwise घुमाते तो ये यहाँ आता है, ये सर्कल इस तरीका से होता है, ये तो है नहीं। तो ये क्या कह रहा है, इसकी जो आउटर वाले की जो Series है वो ये कह रही है पहली बार बिल्कुल फ्लिप, या कहें कि बिल्कुल 180 डिग्री, या हम कहें इसकी इसकी मिरर इमेज है और जो इमेज है वो 90 डिग्री पे रोटेट है, फिर इसकी इमेज बनाएंगे फिर वो 90 डिग्री। देखो इस वाले की इमेज ये बनती जो यहाँ नज़र नहीं आई, आंसर तो इसका यही है। आगे चेक करते हैं कि कहना क्या चाह रहा है। ये वाली चीज़ जो ये सर्कल यहाँ नज़र आ रहा है one eight, ninety degree anti clockwise, ये नज़र आया, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद इसकी मिरर इमेज ये बनेगी, ठीक है। उसके बाद इसको ninety, ninety degree anti clockwise, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। तो आपका ये गलत हो जाएगा। आई होप कि ये भी समझ में आ गया होगा आपको, क्लियर। एक और देखते हैं ये क्या कह रहा है। इसमें तीन चीज़ें दी गई हैं, एक लीफ, एक पिन और एक एरो टाइप में। ये पत्ती सी है कुछ, ये एरो है और ये पिन है। अब की बार आप देख रहे हो ना, नेक्स्ट स्टेप में ये दोनों एज इट इज है, लीफ को एंटी क्लॉकवाइज 45 डिग्री रोटेट किया गया है। आया समझ आया? अगली स्टेप में हमारी लीफ एज इट इज है, एरो एज इट इज है, किसको रोटेट किया गया है, हमारी पिन को। तो अगली स्टेप में हमारी क्या रोटेट होनी चाहिए, एरो रोटेट होनी चाहिए। इसमें जो ये तीन चीज़ें हैं, सबसे पहले लीफ, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे पिन, और एक बार में एक ही रोटेट होगी। तो इससे नेक्स्ट स्टेप में हम देख रहे हैं कि हमारी पिन 45 डिग्री रोटेट होनी चाहिए, हुई, लेकिन हमारी जो ये लीफ है इसको भी 45 रोटेट कर दिया गया, इसीलिए इसका भी यही आंसर गलत है, क्योंकि यहाँ ये पिन अभी इसी पोजीशन पे होनी थी और नेक्स्ट स्टेप हमारी इसकी पिन रोटेट होकर यही होनी थी, ये ठीक है। अगली में, सॉरी, लीफ रोटेट होकर इधर आती, अगली में लीफ और ये एज इट इज है, पिन रोटेट हुई है, और लास्ट वाली में ये और ये एज इट इज है, हमारी एरो रोटेट हुई है। तो तीनों में सेम ही तीन तीन ऑप्शन है जो वो रॉन्ग है। तो ये है जो रॉन्ग वन हम जो फाइंड करते हैं, डिटेक्ट करते हैं। Series की ये दो टाइप भी आप आई होप आपकी समझ में आई गई होंगी। इस तरीका के क्वेश्चन बनते हैं, आपको आइडिया आ गया होगा मेरी इन, अ, तीन तीन चार चार क्वेश्चन के डिस्कशन से ही। क्लियर? जब आइडिया आ गया या समझ में भी आ गया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। That's it.